हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 8 फरवरी से संबंधित Uttar Pradesh current affair और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए most important current affair questions को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी प्लांट लगने जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए है गोरखपुर, बी है कानपुर, सी है लखनऊ और डी है बरेली। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D Bareilly. Bareilly के सीबीगंज के गांव नदोसी में सोलर एनर्जी प्लांट लगाया जाएगा। इस प्लांट से शहर की स्ट्रीट लाइटों को बिजली दी जाएगी। प्रदेश का यह सबसे बड़ा सोलर एनर्जी प्लांट होगा और इस प्लांट से क्या होगा, शहर की स्ट्रीट लाइटों को बिजली दी जाएगी। और इससे एक फ़ायदा ये भी होगा कि जो बिजली होती थी उससे जो स्ट्रीट लाइटें जलाई जाती थी तो उससे बिजली कट होने पर अंधेरा हो जाता था, तो ये प्रॉब्लम रहती थी। लेकिन इस जो सोलर एनर्जी प्लांट है इसके लग जाने के बाद इस तरह की जो बिजली कट की समस्या होती थी ये नहीं होगी। तो यहाँ पर इमेज में भी आप देख सकते हैं ये सोलर पैनल होते हैं और ये जो सोलर एनर्जी प्लांट है ये बरेली में लगाया गया है और ये प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी प्लांट है। अब यहाँ पर बात बरेली की है तो बरेली से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जानते हैं। सबसे पहला तो ये कि बरेली का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या है, तो बरेली का एक जिला एक उत्पाद है जरी जरदोजी। बरेली में है विश्व प्रसिद्ध दरगाह आला हजरत, ये सुन्नी बरेलवी मुसलमानों की आस्था का प्रमुख केंद्र है और ये विश्व प्रसिद्ध है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है। दरगाह आला हजरत, इसका निर्माण कब हुआ था? तो इसका निर्माण हुआ था 1856 से 1921 के बीच में। 1856 से 1921 के बीच में इसका निर्माण कराया गया था। और बरेली में है एक संग्रहालय जिसका नाम है अंबाई स्मारक पांचाल संग्रहालय, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, जल जीवन मिशन के तहत उत्तर प्रदेश के कितने ग्रामीण व शहरी निकायों में जलापूर्ति की जाएगी? ऑप्शन नंबर ए है 2,50,000, बी है 2,40,707, सी है 3 लाख और डी है 4 लाख। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 2,40,707।
अब यहाँ पर बात उत्तर प्रदेश की है तो उत्तर प्रदेश के बारे में जानते हैं। ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अब उत्तर प्रदेश से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो कुल केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं उत्तर प्रदेश में छः, और ये एग्जाम में पूछा भी गया है। उत्तर प्रदेश में वन्यजीव विहारों की संख्या कितनी है? तो वन्यजीव विहार हैं अट्ठारह, और उत्तर प्रदेश में पक्षी विहार कितने हैं? तो पक्षी विहार हैं सात। और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और उत्तर प्रदेश में प्रमुख खाद्यान्न के बारे में देखते हैं कि प्रमुख खाद्यान्नों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान रहता है। तो गेहूं के उत्पादन में हम आपको प्रथम स्थान वाली जो खाद्यान्न है वो आपको क्रम से बता रहे हैं, ठीक है। तो गेहूं के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, गन्ना में प्रथम स्थान है, आलू में प्रथम स्थान है, मसूर, हल्दी, मेथा ऑयल जिसे पेपरमेंट कहते हैं, तो ये प्रमुख खाद्यान्न है जिसके क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है। और अगर क्वेश्चन ये आता है कि देश में प्रमुख खाद्यान्नों में अगर देखा जाए, यानी कि खाद्यान्न के क्षेत्र में कुल मिलाकर के खाद्यान्न के क्षेत्र में किस राज्य का प्रथम स्थान है, तो उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, तो ये भी आपको याद रखना है। और उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? अस्सी। राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? इकतीस। तो ये तो आपको याद हो ही चुकी होंगी क्योंकि कई बार हमने ये आपको बताया है। अगला क्वेश्चन है, आईआईटी बीएचयू और निम्नलिखित में से किसके बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं जो मंत्रालय को अपने वैज्ञानिक ज्ञान का उपयोग करने में मदद करेगा? ऑप्शन नंबर ए है ग्रामीण विकास मंत्रालय, बी है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, सी है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, और डी है खान मंत्रालय। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। आईआईटी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय आईआईटी बीएचयू और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और ये जो समझौता ज्ञापन है संस्थानों के साथ सहयोग बढ़ाने के लिए है, जो मंत्रालय को हमारे देश में सड़कों के निर्माण में उनके वैज्ञानिक ज्ञान का उपयोग करने में मदद करेंगे। और जो आईआईटी बीएचयू है, आईआईटी बीएचयू है, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो आईआईटी बीएचयू की स्थापना हुई थी 1916 में। और इसकी स्थापना किसने की थी? तो मदन मोहन मालवीय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में ग्लेशियर के फटने से उत्तर प्रदेश में हाई अलर्ट जारी कर दिया है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तराखंड, बी है जम्मू कश्मीर, सी है हिमाचल प्रदेश और डी है लद्दाख। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड।
उत्तराखंड के चमोली जिले में जोशी मठ में ग्लेशियर के फटने से चारों ओर तबाही का मंजर है। ग्लेशियर टूटने से नदियों में अचानक पानी बढ़ गया है। और दोस्तों ये जो ग्लेशियर टूटा है, ये ग्लेशियर फटा है, ये ग्लेशियर कब फटा है? तो ये सात फरवरी को फटा है। कब? सात फरवरी को। ऐसे में उत्तर प्रदेश सरकार ने गंगा के किनारे पड़ने वाले इलाकों में हाई अलर्ट जारी कर दिया है, क्योंकि उत्तराखंड जो है वो उत्तर प्रदेश के बॉर्डर से सटा हुआ है और इस ग्लेशियर के फटने से जो पानी है उसका बहाव गंगा नदी में भी आ गया है, जिसकी वजह से जो गंगा के किनारे के इलाके हैं उनमें उत्तर प्रदेश सरकार ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। ये देख सकते हैं इमेज में आप कि ग्लेशियर है ये, और ग्लेशियर होता क्या है तो ये बर्फ़ से बने पहाड़ होते हैं। इमेज में भी आप देख सकते हैं ये बर्फ़ से बना हुआ पहाड़ है जो कि पिघलता है तब बहुत ज़्यादा तबाही होती है, क्योंकि पानी जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाता है। अब यहाँ पर उत्तराखंड की बात आई है तो उत्तराखंड से संबंधित कुछ फैक्ट देखते हैं। देखिए उत्तराखंड में है छोटा चार धाम। चार धाम उत्तराखंड में कौन कौन से? केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री। और उत्तराखंड में है नंदा देवी, जो कि उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो नंदा देवी उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है। और उत्तराखंड को एक नाम से भी जाना जाता है, क्या? देवभूमि। उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। और उत्तराखंड में ही जो गंगा और यमुना नदी है उसका उद्गम स्थान भी उत्तराखंड में है। गंगा नदी का उद्गम स्थान है गंगोत्री और यमुना नदी का उद्गम स्थान है यमुनोत्री, जो कि उत्तराखंड में ही पड़ता है। और सबसे एक प्रसिद्ध चीज़ जो कुंभ मेला हर बारह वर्ष में लगता है, ये कहाँ पर लगता है? तो ये उत्तराखंड के हरिद्वार में लगाया जाता है। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो ये सारे फैक्ट उत्तराखंड से संबंधित आपको अच्छे से याद रखने हैं। इमेज में देख सकते हैं ये है उत्तराखंड मैप में। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और उत्तराखंड के गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में संपन्न पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में सर्वाधिक पदक किस राष्ट्र द्वारा जीता गया? ऑप्शन नंबर ए है चीन, बी है जापान, सी है उत्तर कोरिया और डी है भारत। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D Bharat. Bharat पहली एशियाई ऑनलाइन निशानेबाजी चैंपियनशिप की पदक तालिका में 11 पदकों के साथ शीर्ष पर रहा। भारतीय टीम ने दांव पर लगे आठ में से चार स्वर्ण पदक अपने नाम किए, जबकि दो रजत और पाँच कांस्य पदक भी जीते। एशियन ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप की मेज़बानी कुवैत शूटिंग फेडरेशन ने की थी। तो ये भी आपको याद रखना है कि ऑनलाइन एशियन जो शूटिंग चैंपियनशिप हुई है उसकी मेज़बानी किसने की है? तो कुवैत शूटिंग फेडरेशन ने इसकी मेज़बानी की है। और भारत ने सर्वाधिक पदक जीते हैं, कितने? टोटल पदक 11 जीते हैं और उसमें 8 में से 4 स्वर्ण पदक और 2 रजत पदक और 5 कांस्य पदक भारत ने जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय थल सेना के नए उप सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है अभिनंदन सिंह, बी है एस के सैनी, सी है चंडी प्रसाद मोहंती और डी है बिपिन रावत। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Chandi Prasad Mohanty. Lieutenant general Chandi Prasad Mohanty को नए उप सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल एस के सैनी के स्थान पर 1 फरवरी 2021 को पद ग्रहण किया। एस के सैनी 31 जनवरी 2021 को सेवानिवृत्त हो गए थे। लेफ्टिनेंट जनरल सी पी मोहंती यानी कि चंडी प्रसाद मोहंती का जन्म उड़ीसा के जगत सिंहपुर के जयबाड़ा गांव में हुआ था। जनरल चंडी प्रसाद मोहंती सेना के बयालीसवें उप प्रमुख हैं। और वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो जनरल मनोज मुकुंद नरवणे वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष हैं। इमेज में देख सकते हैं ये हैं चंडी प्रसाद मोहंती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने जनवरी 2021 में बायोफ्यूल द्वारा संचालित दुनिया का पहला वाणिज्यिक बूस्टर लॉन्च किया है? ऑप्शन नंबर ए है ब्लू शिफ्ट एरोस्पेस, बी है बोइंग, सी है जनरल इलेक्ट्रिक और डी है लॉकहीड मार्टिन। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A blue shift aerospace. Man आधारित rocket startup blue shift aerospace ने बायोफ्यूल द्वारा संचालित दुनिया का पहला वाणिज्यिक बूस्टर लॉन्च किया है। बायोफ्यूल प्रोटोटाइप को स्टारडस्ट 1.0 कहा जाता है। तो जो बायोफ्यूल है ये जो एरोशिफ्ट किसने किया है? ब्लू शिफ्ट एरो एरोस्पेस ने बायोफ्यूल द्वारा संचालित दुनिया का पहला वाणिज्यिक बूस्टर लॉन्च किया है और उसका नाम क्या है? प्रोटोटाइप को स्टारडस्ट 1.0 भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में एक अभियान पर वैज्ञानिकों की एक team Bavarian state collection of zoology के नेतृत्व में गिरगिट की एक नई छोटी सी प्रजाति की खोज की है? ऑप्शन नंबर ए है सिंगापुर, बी है न्यूजीलैंड, सी है मेडागास्कर और डी है आयरलैंड। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी मेडागास्कर।
मेडागास्कर के उत्तर में एक अभियान पर Bavarian State Collection of Zoology के नेतृत्व में वैज्ञानिकों की एक टीम ने गिरगिट की एक छोटी सी नई प्रजाति की खोज की है। वैज्ञानिकों ने नई प्रजाति का नाम ब्रुकेशिया नाना रखा है। सिर्फ तेरह दशमलव पाँच मिमी, तेरह दशमलव पाँच मिलीमीटर यानी कि पॉइंट फाइव थ्री इंच के शरीर के आकार के साथ यह नैनो गिरगिट ब्रुकेशिया नाना लगभग 11,500 ज्ञात सरीसृप प्रजातियों का सबसे छोटा ज्ञात नर है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि इसका नाम क्या रखा गया है, ये नैनो गिरगिट है और इसका नाम रखा गया ब्रुकेशिया नाना। ठीक है, इसकी प्रजाति है ये ब्रुकेशिया नाना। अब यहाँ पर ये मेडागास्कर में पाया गया है, तो मेडागास्कर की राजधानी क्या है, एंटानानारिवो, और इसकी मुद्रा क्या है, मेडागास्कर एरेरी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी पहली भारतीय निजी संस्था एक पूर्ण सैन्य श्रेणी का विमान बना रही है? ऑप्शन नंबर ए है टाटा समूह, बी है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, सी है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड और डी है राष्ट्रीय एरोस्पेस प्रयोगशाला। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए टाटा समूह। टाटा समूह भारत में स्वदेशी सैन्य विमान का विकास और निर्माण करेगा। यह पहली बार है जब कोई निजी भारतीय इकाई इस क्षेत्र में जा रही है। योजना स्वदेशी सेंसर और पेलोड को एक खुफिया जानकारी इकट्ठा करने वाली संपत्ति के रूप में परिवर्तित करने के लिए है और अब तक पूर्ण सैन्य श्रेणी के विमान के निर्माण का स्वामित्व एरोस्पेस और रक्षा कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच ए एल के दायरे में था और अब ये पहली बार कोई निजी भारतीय कंपनी जो है इस क्षेत्र में जा रही है जो कि स्वदेशी सैन्य विमान का विकास और निर्माण करेगी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पुरातत्वविदों ने एक प्राचीन मिस्र के तपोसीरी मैग्मा नामक स्थल पर सोने की जीभ वाली ममी पाया है। ममी कितने साल पुरानी है? ऑप्शन नंबर ए है 1000 साल पुरानी, बी है 1400, सी है 2000 और डी है 1800। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 2000 वर्ष ये पुरानी है। एक प्राचीन मिस्र के तपोसीरी मैग्मा नामक स्थल पर पुरातत्वविदों ने 2000 वर्ष पुरानी एक सोने की जीभ वाली ममी को पाया है। मिस्र के एक बेहद पुरानी साइट व पर पुरातत्वविदों ने एक ऐसी ममी खोजी है जिसकी जीभ सोने की है। मिस्र की प्राचीन परंपराओं में ये कहा जाता था कि मरने के बाद ये ममी भगवान से बातें करती हैं, शायद इसीलिए इसमें जो है सोने की जीभ के साथ इसे दफनाया गया था। तो ये वहाँ पर ये मान्यता थी, मान्यता थी मिस्र में कि मरने के बाद जो व्यक्ति है वो भगवान से बातें करता है, तो इसीलिए जो ममी में सोने की जीभ के साथ उसे दफनाया गया था। और इमेज में आप देख सकते हैं ये है ममी जो कि पाई गई है, पुरातत्वविदों ने इसे खोजा है और ये इमेज में देख सकते हैं सोने की जीभ इसमें लगी हुई है। तो दोस्तों ये थे 8 फरवरी से संबंधित Uttar Pradesh current affair और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए most important current affair के क्वेश्चंस जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। हाल ही में विश्व बैंक द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जिले की सभी परियोजनाओं को निरस्त करते हुए अनुदान राशि वापस कर ली गई है? तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, बलिया। और कई स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए आप सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में 150 करोड़ वर्ष प्राचीन नोड्यूल प्राप्त हुआ है? ऑप्शन नंबर ए है सहारनपुर, बी है सोनभद्र, सी है मिर्जापुर और डी है प्रयागराज। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.